जेहीं दोस्तों CISF Constable Tracement भरती 2022 Admit का डिस्का आ चुका है और I hope आप सभी अपना Admit का डाउनलोड कर लिए होंगे आज किस वीडियो में जानेंगे आपका PT, PhD में क्या-क्या होने वाला है और इसके अलावा कौन-कौन सा Document आपको लेकर जाना है यानि की Complete Document List आपको बताएंगे साथी साथ Cast Certificate का Format भी आज किस वीडियो में जानेंगे Running आपका कितने किलोमीटर का होगा और ये Running जो है आपका Road पा होगा या Ground पा होगा ये भी आज किस वीडियो में जानेंगे इसके लावा दोस्तो Height, Weight और Chest आपका कितना मापा जाएगा Trade Test के अंतरगत आपका क्या-क्या होने वाला है Complete जनकारी जो है Stage 1 की Complete जनकारी आज किस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा तो वीडियो में आप सभी बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए तो दोस्तो यहाँ पे बात करे फिचकल की Complete Details की तो सबसे पहले आप सभी को बता दे Stage 1 जो आपका होने वाला है इसके अंतरगत आपका PT, PST, Document Verification और Trade Test जो है आपका Complete कराया जाएगा जो आपका Admit Card भी Release किया गया है इसके अंतरगत तो यहाँ पे आप सभी को बता दे इसमें जो आपका Height measurement है वह 170 cm होने वाला है इससे कम अगर आपका Height है तो आप फिचकल देने ना जाए क्योंकि 170 cm जो है एकुरेट आपका Height वहाँ पे मापा जाएगा इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे Female की बात करे तो 157 cm और Chest की बात करे तो 80 cm और आपको 5 cm फुला कर 85 cm करना होगा इसके अलावा दोस्तों अगर आप सभी बिलोंग करते हैं गड़वाल, कुमोन, गोरखा, दोगरा, मराठा इन सभी कम्यूटी से या इसके अलावा बिलोंग करते हैं अगर आप सभी अगर यहां से इन सभी इस्टेट से बिलोंग करते हैं या इन सभी कम्यूटी से तो आपका हाइट 165, female के लिए 155, chest आपका 77, 5 cm फुला कर आपको 82 cm करना होगा इसके बाद दोस्तों All India Schedule Tribes के Candidate के लिए 162.5 cm, female के लिए 150 और chest आपका 76, 5 cm फुला कर 81 cm करना होगा वेट की बात करें तो वेट आपका Height and Age के Coding मापा जाएगा तो इसके उपर में कलक से वीडियो आप सभी के लिए बना देंगे कि कि इतना Height and Age के लिए कितना Minimum आपका Weight होना चाहिए इसके बाद दोस्तों आपका PT होगा यानि कि Height, Weight और Chest Measurement के बाद आपका PT होगा और PT की बात करें तो इसमें 1.6 km का आपका Running होगा और ये Running जो है 6 मिनट 30 सकेंड में आपका Conduct कराया जाएगा और दोस्तों Female की बात करें तो 800 मिनटर का Running होगा 4 मिनट में अब यहाँ पे आप में से काफी सारे स्टूडेंट के माइंड में ये सवाल होगा कि ये Running जो है रोड पर होगा या Ground में तो दोस्तों आप सभी को बता दे ये किसी Center पर जो है रोड पर भी आपका Running हो सकता है और किसी center पर जो है ground में भी आपका conduct कराया जा सकता है लेकिन ज़्यादा समभावना है कि आपका ये running जो है road पर conduct कराया जाए इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बात करें document verification के बारे में लेकिन सबसे पहले आप सभी को बता दे अगनी वीर आर्मी की अगर आप सभी त्यारी कर रहे हैं तो आपके लिए best book रहेगा चक्षू पब्लीकेसान का या एक practice set है जिसमें आपको 50 practice set देखने को मिल जाएंगे और सभी trade के लिए अलग-अलग practice set आता है जैसे कि soldier gd, clerk, technical treatment किसी भी trade की तयारी कर रहे हैं तो सभी का अलग-अलग practice set आता है आप अपने trade का जो है practice set purchase कर सकते हैं और जितने भी practice set है सभी का solution एड एंसर इस book में आपको देखने को मिल जाएगा तो इसका purchase का link आपको description में मिल जाएगा या नजदी के market से भी जाकर इस book को आप सभी purchase कर सकते हैं अब दोस्तों यहाँ पर document की बात करें कि कौन-कौन सा document आपका जो है इसमें लगेगा तो देखिए दोस्तों document में जो है आपका educational certificate होना चाहिए educational certificate में जो है simply आपका तेंथ का mark sheet और इसके अलवा जो है आपका certificate दोनों जो है original आपको लेकर जाना होगा तेंथ का mark sheet और इसके अलवा certificate क्यartet के तेंथ level का ये आपका भरती था इसके अलवा यहाँ पे date of birth certificate की बात करें तो ये जरूरी नहीं है क्योंकि तेन्थ के certificate पर आपका ये mention रहता है, तो तेन्थ के mark seat या certificate किसी से आपका काम चल जाएगा, क्योंकि उस पर आपका date of birth mention रहता है, अगर आपके पास है तो ले कर जा सकते हैं, इसके बाद दोस्तो domicile certificate तो निवास परमान पत्र जो है आपको ले कर जाना होगा, इसक और central का caste certificate जो है, RO level, SDO level या DM level, इन तीनों में से कोई आप ले कर जा सकते हैं, लेकिन आप ज़्यादा परियास कीजिएगा, SDO level या DM level का ले कर जाने के लिए, क्योंकि ये best रहता है, ये state level का जो है आपका caste certificate नहीं चलेगा, क्योंकि जो इसका officially notification है, उसमें clear किया गया है कि Government of India, यानि कि केंदर सरकार का जो है caste certificate आपके पास होना चाहिए, central का caste certificate, तो अगर आप सभी OBC से हैं, तो simply आपको NC, ये लियानि कि non-criminal, central का जो caste certificate बनता है, वो आपको ले कर जाना है, NCL certificate, और जो SCST candidate है, उनको भी central का ले कर जाना है, और इसके अलावा EWS candidate को भी, जो general category के candidate है, उन्हें किसी भी तरह के caste certificate की जरूरत नहीं है, तो दोस्तों, document को लेकर मैंने full जो वीडियो है, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताये थे, उसका link description में मिल जाएगा, आप सभी जाकर वहाँ पे देख लीजिएगा format के बारे में, कि कौन सा format पर आपको बनवाना ह है, लेकिन simply अगर central का आप सभी किसी भी format में बना लेंगे, तो कोई भी problem आपका नहीं होने वाला है, लेकिन central का caste certificate होना चाहिए, अब दोस्तों, यहाँ पे बात करें, for passport size photograph, यानि कि recent जो है, passport size photograph होना चाहिए, और आप में से कुछ student का ये सवाल था, कि caste certificate कितना पूराना तो देखिए, एक साल तक पूराना का अगर caste certificate है, तो उसी आप लेकर जा सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा पूराना है, तो फिर आपको वहाँ पे problem हो सकता है, एक साल पूराना तक आपका caste certificate चल जाएगा, उससे ज़्यादा पूराना नहीं होना चाहिए, इसके बाद द आइसेंस या आधार काड कोई भी ID काडेक लेकर जा सकते हैं, और इसके लावा document verification के अंतरगत आपका identification mark भी check किया जाएगा, फॉर्म अपलाई करते समय जो identification mark आप से भी दिये थे, जैसे कि आप अपने coding दिये होंगे, तो वो भी आपका check किया जाएगा, तो इतना जो है document आपको लेकर जाना है, यहीं बस document आपसे मांगा गया है, इतना document है तो आपको कोई भी problem नहीं होगा, अब दोस्तों यहाँ पे trade test की बात करें, तो देखिए trade test के अंतरगत जो है, जीस भी trade के लिए आप फर्म अपलाई किये हैं, जैसे कि माल लिजिए trade test के अंतरगत अगर आप से भी cook trade के लिए फर्म अपलाई किये हैं, तो cook trade related जो है, आप से वहाँ फे प्रेट काली काम कराया जाएगा, तो थोरा बहुत नोलेज जो होना चाहिए, जीस भी trade के लिए आप फर्म अपलाई किये हैं, उस trade से related थोरा बहुत आपको knowledge होना चाहिए, क्योंकि just ये केवाल इसे आपको pass करना है तो आपको जो है जिस trade के लिए form apply किये हैं उस trade से related जो है थोरा आपसे प्रेट काली जो है काम भी कराया जाएगा और इसके अलावा कुछ प्रास्न भी आपसे पूछे जाएंगे तो इसे केवाल आपको pass करना है अगर आपसे भी pass कर जाते हैं क्य दोस्तों यह जो आपका process है होने वाला है जो अभी आपका admit कर जारी किया गया है जिसमें आपका physical test होगा और इसके अलावा आपका P.E.T. होगा और इसके अलावा document होगा और इसके अलावा trade test होने वाला है बस इतना ही process आपका होने वाला है और इन सभी को अगर आप qualify कर ज किये हैं और अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किये हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा आप से भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और आपका फीजिकल पांच आर से लेकर उन्तीस चार दोहजार तेश तक चलेगा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में त